हलो फ्रेंड्स मेरी यूटूब चैनल अस्टडी.81 में आपका श्वागत है आज की इस वीडियो में हम लोग बिधान सभा और बिधान परसद में अंतर को देखेंगे आगे बढ़ने से पहले हम लोग कुछ बेशिक बातों को जान लेते हैं जैसे केंदर में शंसद होता है और संसद के तीन अस्तम राष्टपती लोग सभा और राज सभा होता है इन तीनों के समलीत रूप को ही शंसद कहते हैं जैसे संसत के दो शदन लोग सभा और राज सभा होता है ठीक वैसे ही बिधान मंडल के भी दो शदन होते हैं बिधान सभा और बिधान परसद आज की इस वीडियो में हम लोग यही बिधान सभा और बिधान परसद में अंतर को देखेंगे अब हम लोग आज के टॉपिक की और चलते हैं बिधान सभा और बिधान परसद में पहला अंतर है बिधान सभा बिधान मंडल का नीमनी सदन होता है जबकि बिधान परसद बिधान मंडल का उच सदन होता है नेक्ष्ट अंतर है विधान सभा विधान मंडल का प्रथम सदन होता है जबकि विधान परषद विधान मंडल का दुतिय शदन होता है नेक्ष्ट अंतर है विधान सभा में सदसियों का चुनाब प्रत्य चुरूप से व्यश्क मता अधिकार के द्वारा होता है जबकि बिधान परसद में सदसियों का चुनाब अप्रत्य चुरूप से एकल संक्रमनिय पधति के आधार पर होता है नेक्ष्ट अंतर है बिधान सभा एक अस्थाई शदन है क्योंकि इसे भंग किया जा सकता है जबकि विधान परसद एक अस्थाई शदन है क्योंकि इसे कभी नहीं भंकिया जा सकता प्रंतु परते एक दो बर्ष के समाप्ति के बाद इसके एक तिहाई शदस शेवाने बृत हो जाते हैं नेक्ष्ट अंतर है विधान सभा जनता का प्रतेनी धित्प करती है जबकि विधान परसद राज के कुछ बिसेस बर्गों का प्रतेनी धित्प करती है नेक्ट अंतर है विधान सभा के सदसियों के अधिक्तम संख्या 500 तथा नियुंतम संख्या 60 होती है जबकि विधान परसद के सदसियों की संख्या राज के विधान सभा के सदसियों की कुल संख्या की एक तिहाई होती है प्रंत विया 40 से कम नहीं हो सकती नेक्स्ट अंतर है धन विधेयक के बल विधान सभा में प्रस्तावित किया जा सकता है जबकि धन विधेयक विधान परसद में प्रस्तावित नहीं किया जा सकता नेक्स्ट अंतर है विधान सभा के सदस राष्ट पती के चुनाब में भाग लेते हैं जबकि विधान परसद के सदस राष्ट पती के चुनाब में भाग नहीं लेते। नेक्स्ट अंतर है राज सभा के चुनाब में विधान सभा के सदस भाग लेते हैं जबकि राज सभा के चुनाब में विधान परसद के सदस भाग नहीं लेते। नेक्स्ट अंतर है बजट को पारित करने में बिधान सभा को अधीक अधिकार दिये गया है जबकि बिधान परसत को कम अधिकार दिये गया है उप्यूक्त अंतर को जानने से पता चल गया होगा कि शक्ति और अधिकार के मामले में बिधान सभा बिधान परसत से आगे है इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समापत होता है यह दि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, सेयर और सब्सक्राइब किजिएगा हम लोग फिर मिलेंगा अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार